पिछले हाफ्टे उसके लिए और उसका फैमिली के लिए सब लोग दुआ कर दीजिए मैं जब भी रियाद में जाएगा ये आरिफबाई स्टेज में मतलब आडियेंस में होगा लेकिन उसका चेहरा तो बहुत अलग था बहुत खुबसूरत था उसके चेहरे से एक एनरजी आ रहे थे ये नो मतलब इतना बड़ा ओडियेंस में वो बैटेगा तो भी उसको हम नोटीस करेंगे ऐसा एक चेहरा था मैं जब उसके माउठ के बाहे में न्यूस मिला I couldn't believe बरोसर नहीं हुआ ऐसे कैसे हो सकते हैं इतना यंग इतना एनरजेटिग इतना वाइपरन अर्षी का माउठ कैसे हो सकते हैं हम सब लोग ये सोच के जीते हैं कुछ भी नहीं हो जाया है हमाहे लिए दस साल का प्लान है 20 साल का प्लान है 30 साल का प्लान है वापस बंगलादेश में जाके एक बिस्नस सेट अप करना है एक गर बनाना है एक गाड़ी खरीदना है ये सब प्लान हमारे पास है लेकिन फिर भी कई क्या हो जाएगा हमको मालूब नहीं सही है ना कई क्या हो आरिफ बाई रियाद में एक कम्पनी में काम कर रहे थे अभी बॉडी वापस बंगलादेश में बेजने के लिए हमारे लोग उदर अरेंजमेंट कर रहा है आरिफ बाई इस दुनिया में क्या चोड़के गया उसके फैमिली को चोड़के गया वो फैमिली भी कभी नहीं सोचा आरिफ बाई का माउथ इतना जल्दी हो जाएगा वो कम्पनी अभी शायद आरिफ बाई को कुछ हेल्प दिया होगा लेकिन फिर भी आरिफ बाई का वाइफ या उसकी चिल्डरन उसके कम्पनी में जाके अगर पूछेगा तो मेरा पापा तो मर चुका है वो काम मुझे मिलेगा ऐसे पुछेगा तो वो क्या बोलेगा नहीं दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं लेकिन आरिफ बाई का वाइफ या चिल्डरन किसी भी आत्मी हमारे किसी भी डी एक्सम ओफीस में जाके मेरा बापा का मौथ हो गया है वो डी एक्सम डायमड था मुझे ये बिस्नस का कंटिन्यू करना है ऐसे अगर बोलेगा तो उसी टाइम मैनेजर कुर्सी से चड़ा के उसको बताएगा आप पुरे लाइफ टाइम में वो फैमिली को एक बिस्नस लाइफ टाइम बिस्नस चोड़के आरिफ बाई ये गया है आप इतना बड़ा होड पे बैटके एक एक कॉर्णर पे बैटके आप सोच लीजिए आपके मन में अगर कुछ हो गया तो कुछ भी नहीं हो जाएगा दुआ करेंगे लेकिन अगर कुछ हो गया तो मैं क्या चोड़के जा रहा है हम पुरे फैमिली के चोड़के इदर आके मैनत कर रहा है क्योंकि उसको हम प्यार करते हैं लेकिन अगर कुछ हो गया तो मुझे कुछ हो गया तो मैं क्या चोड़के जा रहा है क είναι डेकिन बताइगा इदर जितना टी डी इक्षन डायेमंड्स है रूबीज है वो सब लोग कुछ तयार करके रखाएं अगर कुछ हो गया तो भी, इदर का कंपनी कुछ भी नहीं करेगे, लेकिन फिर भी, DxN का बिस्नस उसका फामिली को कंटिनीव कर सकते हैं, अभी जो बाइसर इदर गाना गया, बहुत अच्छा गाना था, प्लीज पुट यहांस तोगधर एकोट पार, यह गाना सुनने के टाइम पे हमको बहुत कुछ हो रहे थे, लेकिन यह होल के, होल चोड के बाहर जाएगा तो, शायद यह कुछ हमारे मन में नहीं होगा, पूरे जिंदगी में एक साटिस्वाइड लाइफ निबाने के लिए, एक झिंदगी, एक कुछ बढ़ा जिंदगी निबाने के लिए, भबन जी हमें करक्ट कुछ बढ़ा जिंदगी निबाने के लिए, हम डी एक्सन का नाई चाहिए, इस प्रोड़िस में जादू है, कितने लोग हैं नये मेमंबस, थोड़ा हाथ ओपर कर दीजी, नये माशालों आपको शायद पता नहीं चलेगा इधर क्या हो रहा है यह डी-एक्षिन क्या है यह बहुत सारे आत्मी लोग कोर्सुट पर अंके इधर आके कुछ भी बोल रहा है यह क्या हो रहा है आप ऐसे सोच रहा होगा लेकिन मैं क्या बताएगा आप में से बहुत सारे लोग अपना सैलरी पहले 10 दिन में महीने के पहले 10 दिन में पुरा सैलरी फिनिश हो जाते हैं आप में बहुत सारे लोगों को लेकिन हमारा डी-एक्षिन डायमंड्स को ऐसा नहीं है वो अपने सैलरी वो भी किसी और कंप्पडी इसमें काम कर रहा है लेकिन अपने सैलरी टच नहीं कर रहा है इदर का कर्चा और वाबस मुलुग का बेजने वाला पैसा ये सब DxN से कमाते है अपने पूरा सैलरी बैंड में जमा हो जाता है एसा एक सिस्टम है इतर डी एक्सन में डी एक्सन कॉंसे साल में पैदा हुआ था 1993 1993 1993 शुर गलत एटिटिरी नाइटिटू में शुरू किया 1992 September में शुरू किया लेकिन डी एक्सन का website में डी एक्सन का brochure में पूरे जगा में आपको ये देख सकते हैं 1993 में पैदा हुआ ये क्यूं ऐसा क्योंकि 1992 September डॉक्त लिम ने डी एक्सन शुरू किया September से शुरू करके December last तक किसी एक प्रोडेक्ट भी नहीं बेच सका इसके वज़े से DxN 1993 में शुरू किये ऐसे बोल रहा है लेकिन 1993 जनुवी में हमारा फिर्स सेल हुआ 1993 में पूरा 1993 में DxN का सेल था 20,000 मलेशियन रिंगिट 20,000 कालिया बजाने का ज़रूरत नहीं क्योंकि बहुत चोटा फिगर है 20,000 रिंगिट एक बहुत बड़ा कंपनी के लिए पुरा साल का सेल 20,000 रिंगिट लेकिन मैं क्या बता रहा है मैं ये प्रोडेक्स का जादू के बारे में बता रहा है और 1994 में DxN का सेल था 2,000,000 मलेशियन रिंगिट और अभी पिछले साल DxN का सेल था 1.5 billion not million, billion dollars पिछले साल और इस साल के बीच में फरक है 40 percentage सेल फिर भी बड़ा है ऐसे जाएगा तो 2020 में DxN वर्ड के दुनिया के सबसे बैतरी 10 कंपनीज में एक हो जाएगा ये क्यों हो रहा है ये क्यों हो रहा है ये हो रहा है क्योंकि ये system के बज़े से ये product के बज़े से products में कुछ जादू है हम अभी UAE में एक नया factory शुरू करने वाला है DxN का factory विनकि सेल इतना बड़ा है पुरे टाइम मलेशिया से इदर कामा ने लेख के आ सते है और इसलिए हम इदर factory बना रहा है इसके लिए इदर का बहुत बड़ा सिपिसर्स हमको मौका देगा यह सब क्यों हो रहा है यह चोटा कंपणी के उपर यह सब क्यों हो रहा है क्योंकि यह products में जादू है यह products का जादू आपको कैसे utilize कर सकते है यह आप सोचना है क्योंकि DXN members मतलब यह products का यह जादू भरा products का distributors है तो जब आप यह DXN products बेजना शुरू करेगी उसी टाइब company का sale growth कैसा था मतलब एक साल में 20,000 रिंगिट था दूसरा साल में वह 10 गुणा बड़ा और दीसरा साल में फिर भी 10 गुणा बड़ा ऐसा growth आपका income में भी हो जाएगा आपका अपना bonus income में भी हो जाएगा अगर आप 3,000 या 4,000 तंका कमाने बारा एक आपनी है तो अभी इस होड में decide करके आप 1 साल DXN में काम करेगा तो अगले साल तंका भी 4,000 होगा और DXN का income भी 4,000 होगा तो अपना दुनिया transform करने का इस मौका है इतर आप यह सोच लीजिए पुरा पुरा सेशन आप बेटेगा तो भी गाना सुनेगा तो भी नाच देखागा तो भी मिमिक्री सुनेगा तो भी आपका जिन्दगी चेंज नहीं हो जाएगा आपको जिन्दगी चेंज होना है तो यह जो विक्ट्री है ना विक्ट्री अभी तक हमको नहीं मिला है सिर्फ बंगलादेश इसके लिए नहीं है किसी को भी विक्ट्री अभी तक नहीं मिला है विक्री किसके उपर मिलना है अपने अंदर में एक आपी है उसके उपर मिलना है हम उपर नहीं जाते हैं क्योंकि अपने अंदर से किसी आपमी आपको पुल कर रहा है नहीं वो नहीं कर सकते यह नहीं कर सकते वो क्या सोचेगा यह क्या सोचेगा तो ये एक अलग रास्ता है कुले 90% of this world दुनिया के 90% आत्मी लोग एक रास्ता में चल रहा है लेकिन डियक्सन और डियरेक्सन लिंग का आत्मी लोग एक दूसरा रास्ता चुना है ये दूसरा रास्ता में आगे बढ़ने के लिए एक हिम्मत चाहिए अपने मन में अपने मन में एक डिसिशन लेना है मेरा रास्ता ये है अगले साल से ये सालरी मेरा वन इंकम नहीं होगा मुझे एक दूसरा इंकम भी हो जाएगा डियक्सन के तरफ से जब में ये चोड़के बंगलादेश जाएगा उसी टाइम में दूसरा जोब डूंटने का ज़रूरत नहीं है ये डियेक्शन का इंकम से ले जीएगा और बंगलादेश में भी में ये बिसनस कंटिब्यू करेंगे अगर मुझे कुछ हो जाएगा तो आरिफबाय के जैसा मे कि डियेक्शन का बिसनस होगा उसके लिए ये पूरे डिजिशन अपने मन में ले डिसाइड करके ये थौड़ चोड़के जाएगा अगर ऐसे करेंगा तो खल से शुड़ू करके आपका जिंदगी चेंज हो जाएगा करेंगान तो ंजाम अवकर इन अवकर म natural agreementर में जाएगा में ले थायान करनाा ऑएगा पलना अपके रिसके लिए खलेसाइबाय, ये ब vidéoग्या हो जड़के हो हो जगकेशन आरियाह जाएगा ये पूमाल चुरbt judgment झाल झाल